नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको digilocker के बारे में बताऊंगा कि किस तरह digilocker के अंदर आप अपने डाक्यूमेंट्स को जो है डिजिटली स्टोर कर सकते हैं। तो जैसे दोस्तों, कभी आप मोटरसाइकिल पे यदि जा रहे हैं और कहीं पे आपको पुलिस वाले यदि रोक दें और आपसे यदि आप लाइसेंस, आरसी और ये सब मांगें, तो उसके लिए दोस्तों आप digilocker के अंदर यदि आपने डिजिटली अपने स्मार्टफोन में अपने डॉक्यूमेंट रखे हैं तो वो भी जो है वैध होंगे, यानी कि वो भी मान्य होंगे। तो किस तरह से आपको ये digilocker इंस्टॉल करना है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, गूगल प्ले स्टोर ओपन करेंगे और गूगल प्ले स्टोर में आप यहाँ पे सर्च भी करेंगे ऊपर डिजी digilocker और इसको आपको यहाँ से कर देना है डाउनलोड अपने फ़ोन में। मेरे इसमें ऑलरेडी डाउनलोड है तो यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है और उसके बाद जो है हम क्या कर देंगे, इसको ओपन कर देंगे। आपके होम स्क्रीन पर भी यहाँ पे आपको digilocker दिखाएगा इंस्टॉल होने के बाद। तो आपको क्या करना है, इस digilocker को यहाँ से ओपन करना है और आप नए यूज़र हैं तो सबसे पहले आपको इस digilocker में खुद को रजिस्ट्रेशन करना है, यानी कि साइन अप करना है। तो आप इसमें यूज़र आईडी भी क्रिएट कर सकते हैं या आप आधार कार्ड से डायरेक्टली इसमें ओटीपी के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डैशबोर्ड में जैसे मैं ऑलरेडी इसका यूज़र हूँ तो मैंने यहाँ पे चार डॉक्यूमेंट जो है डिजिटली स्टोर किए हुए हैं, तो यहाँ पे चार डॉक्यूमेंट दिखा रहा है। आप नए यूज़र होंगे तो आपके यहाँ पे जीरो डॉक्यूमेंट दिखाएगा। तो आपको इशूड में जाना है और यहाँ पे सर्च करना है। आप अपना आधार कार्ड यहाँ पे सर्च करेंगे, आधार नंबर डालेंगे और उसके बाद जो है डिजिटली वो डॉक्यूमेंट आपके इसमें डाउनलोड हो जाएगा। पैन कार्ड, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, अपना जो गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर है वो भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और जब भी कहीं आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप यहाँ से उसको दिखा सकते हैं, वो भी मान्य होता है। तो दोस्तों, जैसे आजकल जो चेकिंग में यदि पुलिस वाले आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट मांगते हैं तो आप यहाँ से जो आपके यहाँ पे डिजिटली स्टोर्ड हैं, जैसे मेरे यहाँ पे आधार कार्ड है, Driving license है, पैन कार्ड है और जो मेरी गाड़ी है उसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, तो मैं यहाँ से जो है दिखाऊंगा। तो ये जो है भारत सरकार का एक ऐप है और ये जो है बिल्कुल भी मान्य है, यानी कि वैध है। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोज़ और अपडेट आपको आगे भी मिलते रहें। धन्यवाद।